happiest minds की क्यूआईपी योजना पर चहके निवेशक, शेयरों में लौटा तेजी का दम। Stock market news, IT services मुहैया कराने वाली दिग्गज company happiest minds tech happiest minds tech ने qualified institutional placement QIP issue launch किया है। इसके बारे में कंपनी ने मंगलवार यानी 11 जुलाई को ऐलान किया था। इसके चलते happiest minds के शेयरों की खरीदारी बढ़ी और तीन दिनों की गिरावट के बाद मंगलवार को बीएसई पर यह तीन दशमलव आठ दो फीसदी की बढ़त के साथ बंद हुआ। Stock market news, IT services मुहैया कराने वाली दिग्गज company happiest minds tech happiest minds tech ने qualified institutional placement QIP issue launch किया है। इसके बारे में कंपनी ने मंगलवार यानी 11 जुलाई को ऐलान किया था। इसके चलते happiest minds के शेयरों की खरीदारी बढ़ी और तीन दिनों की गिरावट के बाद मंगलवार को बीएसई पर यह तीन दशमलव आठ दो फीसदी की बढ़त के साथ बंद हुआ। Stock market news, IT services मुहैया कराने वाली दिग्गज company happiest minds tech happiest minds tech ने qualified institutional placement QIP issue launch किया है। इसके बारे में कंपनी ने मंगलवार यानी 11 जुलाई को ऐलान किया था। इस इश्यू के लिए फ्लोर प्राइस नौ सौ बहत्तर दशमलव एक छह रुपये फिक्स किया गया है। वहीं एक दिन पहले यानी 10 जुलाई को बीएसई पर यह नौ सौ सत्तावन दशमलव छह शून्य रुपये पर बंद हुआ था, यानी कि क्यूआईपी के लिए फ्लोर प्राइस 10 जुलाई के क्लोजिंग प्राइस से करीब डेढ़ फीसदी प्रीमियम पर है। इसके चलते happiest minds के शेयरों की खरीदारी बढ़ी और मंगलवार को बीएसई पर यह तीन दशमलव आठ दो फीसदी की बढ़त के साथ नौ सौ चौरानवे दशमलव दो शून्य रुपये happiest minds share price पर बंद हुआ था। इससे पहले लगातार तीन दिन यह गिरकर नौ सौ पंचानवे दशमलव सात शून्य रुपये से दस जुलाई को नौ सौ सत्तावन दशमलव छह शून्य रुपये पर आ गया था। कंपनी क्यों लेकर आई क्यूआईपी? happiest minds ने एक्सचेंज फाइलिंग में जानकारी दी कि फंड जुटाने वाली कमेटी के निदेशकों ने इस इश्यू को लाने का फैसला किया। इसके बाद इस इश्यू के लिए फ्लोर प्राइस को मंजूरी दी गई। जानकारी के मुताबिक कंपनी की योजना क्यूआईपी के जरिए 500 करोड़ रुपए जुटाने की है। इस पैसों का इस्तेमाल यह अपने विस्तार में करेगी। happiest minds के बारे में डिटेल्स। कंपनी के वित्तीय सेहत की बात करें तो मार्च 2023 तिमाही में इसे सालाना आधार पर 11 फीसदी अधिक अट्ठावन करोड़ रुपए का शुद्ध मुनाफा हुआ। वहीं समान अवधि में ऑपरेशनल रेवेन्यू 300 करोड़ रुपए से 26 फीसदी उछलकर 378 करोड़ रुपए पर पहुंच गया। अब कंपनी के शेयरों की बात करें तो पिछले साल 19 अगस्त 2022 को यह एक साल के हाई एक हजार एक सौ छत्तीस दशमलव चार पाँच रुपये पर था। इसके बाद बिकवाली के दबाव में यह सात महीने में 33 फीसदी टूटकर 29 मार्च 2023 को सात सौ तिरसठ दशमलव पाँच शून्य रुपये पर आ गया, जो इसके लिए एक साल का निचला स्तर है।
हालाँकि इसमें फिर खरीदारी लौटी और इस निचले स्तर से अब तक यह 30 फ़ीसदी से अधिक रिकवर हो चुका है, लेकिन अभी भी एक साल के हाई से यह 12 फ़ीसदी से अधिक नीचे है।